प्यार चड़ा परवार यूबती ने रची परिवार को खत्म करने की साजिश पूरे परिवार को खिलाया जहे मौका देख प्रेमीर संग फरार हुई यूबती कहते हैं कि जो प्यार का भूस सर चड़ जाता है तब इनसान में सोचरे समझने की शक्ती खत्म हो जाती है अगर कोई उनके प्यार में रोडा बनता है तो उसको खत्म करने के लिए जरा भी नहीं सोचते हैं दरसल ये कोई पहली बार नहीं हुआ है जब एक लड़की ही अपने प्यार के खतिर अपने परिवार के दुश्वन बन जाए और परिवार को खत्म करने की शाजिस रस डाले बदादे की गुजरात की सूरत में एक बेहदी चौकाने वाला मामला सामने आया है जिससे सुनकर आपके पैरो तरे जमीन खिसक जाएगे दरसल यहां एक लड़की प्यार में इतनी अंदी हो गई कि उसने अपने पूरे परिवार को जहर दे दिया एक रिपोर्ट के मताबिक सूरत के डिंडोली लाके में खुश्बू और सचिन का परिवार एक सोसाइटी में रहता था उस दोरान दोरों के बीज दोस्ती हो गए जो बाद में एक रोमैंटिक अफेयर में बदल गया हलाकि खुश्बू के माता पिता उसके रिष्टे के खलाब थे क्योंकि वो नावालिक थी दो साल पहले खुश्बू और सचिन घर छोड़कर भग गए थे लेकिन उसे ढूर कर वापस लाया गया और उसका परिवार दूसरे शहर में शिफ्ट हो गया लेकिन दूर होने के बावजूद खुश्बू ने सचिन के साथ अपने रिष्टे को जारी रखा और उसे शादी करने के लिए बालिक होने का इंतसार करने लगे खुश्बू के 28 जनल दिन के दो दिन बाद उसने अपने प्रेमी के साथ भागने का प्लान बनाया और दोनों ने 12 सितंबर को उसके माता पिता को बेहोश करने और घर से भागने के शाद रच डाली उसने एक मेडिकल स्टो से कुछ गोलिया खरी दी और अपने परिवार को खिलाने के लिए आच्वे में बिलाया और पराठा बना कर खिला दिया पराठा पुलिस के हवाले से कहा गया था खाना खाकर जब उसके माता पिता और भाई बेहोश हो गए तो अशोक कथित तोर पर खुश्मू को लेने आया इसके बाद वो सचीन के साथ भाग गई और उसके साथ कोट में शादी गड़ ली उसके पिता बनजारा अगली सुबह देर से उठें और बेचैन हो उठें उसने अपनी बेटी को लापता पाया और अपनी पत्नी और बेटे को जगाया इस बीज पुलिस से लड़के के पिता को फोन कर जानकारी थी कि उसकी बेटी अपने पती के साथ थाने आई ये शादी का जजे स्टेशन कराकर खुश्मू और सचिन थाने पहुचे वैस्क होने पर दोनों को जाने दिया गया इसके बाद वनजारा उनके पतने और भाई के खलत बिगड़ने पर उन्हें अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा ठीक होने के बाद पिता ने पुलिस स्टेशन पे शिकायत दर्ज कराई कि खुश्मू सचिन और सचिन के पिता अशोग ने उन्हें जहर दे कर मानने की कोशिश किया पुलिस ने जैसे ही किस दर्ज किया उसके बाद सचिन और खुश्मू फरार हो गए जबकि सचिन के पिता अशोक को गरफतार कर लिया गया है पुलिस का कहना है कि जल्द ही वो इस मामले को सुल्जा देगी